Dear friends, this is Nishant Rastogi and you are watching C N R I.
Dear friends, आज मैं आपको इस चैनल के बारे में बताना चाह रहा हूँ। इस चैनल की शुरुआत एक्चुअल में chemistry डाउट सॉल्विंग से शुरू हुई थी। स्टूडेंट को बहुत सारे डाउट आ रहे थे और बुक्स में उनको ऑथेंटिक डाउट करेक्शन नहीं मिल पा रहा था, ऑथेंटिक आंसर नहीं मिल पा रहा था और साथ ही साथ मिनिमम टाइम में मैक्सिमम स्टडी करनी थी। तो एक एक कॉन्सेप्ट लेके कि ऑथेंटिक नॉलेज देनी है और मिनिमम टाइम में मैक्सिमम स्टडी करानी है, इस कॉन्सेप्ट के साथ इस चैनल की शुरुआत हुई थी। बाद में स्टूडेंट की डिमांड आने लगी कि सर ये वीडियो वो वीडियो, तो फिर डिफरेंट डोमेन के और डिफरेंट सब्जेक्ट के कई सारे वीडियो को इसमें अपलोड किया गया, जो कि क्लास फिफ्थ से स्टार्ट हैं। आप इसको प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तमाम वीडियो हिंदी मीडियम के हों चाहे वो english मीडियम के हों और आ, किसी भी लेवल के हों, लगभग सारे लेवल के वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। अभी तक लगभग अठारह सौ प्लस यानी अठारह सौ प्लस वीडियो जो है वो इस चैनल पर अपलोड किए जा चुके हुए हैं, जो कि डिफरेंट डोमेन के हैं। आप एक बार प्लेलिस्ट सर्च करेंगे, I hope कि आपके काम के वीडियो यहाँ पर मिल जाएंगे। आपका प्यार लगातार मुझे मिल रहा है और ये आगे भी मिलते रहना चाहिए, क्योंकि ये मोटिवेशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट अभी के डेटा के हिसाब से, आज के डेटा के हिसाब से अगर मैं देखूं तो लगभग पचहत्तर परसेंट व्यूअर्स जो हैं वो इस चैनल के नॉन सब्सक्राइबर हैं, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है। केवल पच्चीस परसेंट व्यूअर्स ने ही सब्सक्राइब किया हुआ है इस चैनल को। तो भाई सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है और अगर आपका कोई भी कमेंट्स है, कोई सजेशन है तो वो मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो प्लीज़ इसको करते रहिए, सब्सक्राइब करते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, कमेंट्स करते रहिए। आप भी मोटिवेटेड रहिए और मुझे भी मोटिवेटेड करते रहिए। बस यही आशा के साथ वीडियो शुरू करते हैं। ये अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन करा कि phenol is more readily soluble in N A H C O three sodium bicarbonate solution, dilute H C L, फिर दे रहा है both N A O H and H C L, और तीसरा चौथा दे रहा है N A O H solution. हमको यहाँ पर देखना है कि Phenol जो होगा वो किन में रेडली सॉल्युबल है, तुरंत आसानी से सॉल्युबल हो जाएगा। चलिए आइए हम इसको देखते हैं ऑप्शन वाइज कि हर एक ऑप्शन को लगा के देखते हैं तो समझ में आ जाएगा भाई कैसे क्या। चलिए हमने ऑप्शन ए की बात की तो ये कह रहा है कि भाई Phenol जो है वो N A H C O three में सॉल्युबल है कि नहीं, चलो देख लेते हैं। तो हमने यहाँ पर लिया Phenol. आपको समझ में आ रहा है कि रिंग के ऊपर अगर आप OH लगा देते हो तो वो Phenol बन जाता है। आपने इसकी रिएक्शन करा दी N A H C O three के साथ में, ठीक है ना। चूंकि ये कैसा है, वीक एसिड है और वीक एसिड है तो इसलिए ये क्या करेगा, इक्विलिब्रियम को शो करेगा। तो मैंने यहाँ इक्विलिब्रियम बना दिया और इसने यहाँ से क्या हुआ, सोडियम फिनॉक्साइड बना लिया। इसने क्या बना लिया, सोडियम फिनॉक्साइड। क्या बना लिया भाई, सोडियम फिनॉक्साइड। और फिर क्या बना लिया, इसके साथ क्या बन गया, इसके साथ बन गया कार्बोनिक एसिड। क्या बन गया, H two C O three. क्या नाम है इसका, कार्बोनिक एसिड।
ठीक है ना। अच्छा भाई सही है। अब जरा एक बार देखो, यहाँ पर इसका अगर हम पी के ए वैल्यू देखें तो ये वैल्यू आती है टेन, और अगर हम कार्बोनिक एसिड का पी के ए देखें तो इसकी वैल्यू आती है एट। कार्बोनिक एसिड की पी के ए वैल्यू कितनी है, एट है, और इसकी पी के ए वैल्यू कितनी है, टेन है। तो भाई स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा हुआ? तो आप कहोगे सर जो स्ट्रेंथ ऑफ एसिड होती है, जो स्ट्रेंथ ऑफ एसिड होती है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है पी के ए के, यानी जिसका पी के ए ज़्यादा उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ क्या है, कम, और जिसका पी के ए कम उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ ज़्यादा। तो इन दोनों में कंपेयर करें तो भाई ये जो होगा वो कैसा हो जाएगा, स्ट्रॉन्ग एसिड हो जाएगा। किससे, then phenol. किससे हो जाएगा, then phenol. Phenol से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड हो जाएगा। अब जो स्ट्रॉन्ग होता है वो क्या ही लिए होता है, तो जो स्ट्रॉन्ग होता है वो जल्दी टूटता है, और जो वीक होता है वो क्या होता है, उसकी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन जो होती है वो क्या होती है, लो होती है। इसका मतलब इसकी डिग्री ऑफ डिसोसिएशन हाई है, यानी कि ये फिर से टूट जाएगा, और फिर से टूटा तो फिर से रिएक्शन करके रिएक्शन को इधर साइड ले गया, और जब इधर साइड ले गया तो फॉर बैकवर्ड रिएक्शन जो थी वो क्या हो गई, होने लगी ज़्यादा। तो फिर Phenol की सॉल्युबिलिटी कहाँ आई, यानी कि Phenol इसमें सॉल्युबल नहीं होगा। I hope आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, क्योंकि रिएक्शन हमेशा जो होती है वो स्ट्रॉन्ग से वीक की तरफ जाती है। वीक का डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कम है, वो कम टूटता है, कम टूटता है तो ज़्यादा स्टेबल है, और ज़्यादा स्टेबल है तो रिएक्शन भी स्टेबिलिटी की तरफ मूव करती है। तो रिएक्शन किधर से मूव करती है, रिएक्शन मूव करती है स्ट्रांग से किधर की तरफ, वीक की तरफ मूव करती है। और यहाँ तो क्या हो रहा है यार कि यहाँ से वीक से स्ट्रांग की तरफ मूव कर रही है, यानी फिर से ये टूटा, टूट के वापस आ गया, तो फिर ये सॉल्युबल नहीं हुआ। तो आपको समझ में आ गया कि सोडियम बाइकार्बोनेट में ये सॉल्युबल नहीं होगा, सही है ना। चलिए भाई ठीक है, देखते हैं डाइल्यूट एच सी एल में सॉल्युबल होगा क्या, चलो देख लेते हैं। देखिए Phenol जो होगा वो क्या है, वो एक्चुअल में एक वीक एसिड है। वीक एसिड है तो एसिड हम उनको कहते हैं जो क्या करते हैं, H plus ion देते हैं, ठीक है ना। तो वो H plus ion देगा। Phenol ने अगर H plus ion दिया तो किस कौन सा H plus ion देगा, जो ऑक्सीजन यानी मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के साथ लगा हुआ हाइड्रोजन वही देगा, कभी भी रिंग का हाइड्रोजन नहीं देगा। तो ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट ऑक्सीजन के साथ लगा हुआ हाइड्रोजन देगा। तो यहाँ से आपको समझ में आ गया कि इसने क्या करा, H plus ion दे दिया और बना दिया क्या, फिनॉक्साइड आयन। क्या बना दिया, फिनॉक्साइड आयन। आपको समझ में आ रहा है कि फिनॉक्साइड आयन जो है वो मोर स्टेबल है, क्योंकि ये रेजोनेंस स्टेबलाइज हो जाएगा और इसका इलेक्ट्रॉन जो होगा वो रिंग में डिलोकलाइज होना शुरू हो जाएगा, तो रेजोनेंस को ये शो करेगा। चलिए खैर कोई बात नहीं। अब हमने इस बीकर में क्या किया, इस बीकर में मिला दिया हमने डाइल्यूट एच सी एल, हमने डाइल्यूट एच सी एल मिला दिया, मतलब कि H plus ion की कंसंट्रेशन को बढ़ा दिया। तो जैसे ही H plus ion की कंसंट्रेशन को बढ़ाया वैसे ही आ गए कौन, ली चैटलियर आ गए।
ली चैटलियर प्रिंसिपल लगना शुरू हो गया। ली चैटलियर ये कहते हैं कि किसी भी इक्विलिब्रियम रिएक्शन में अगर आप कोई भी चेंज करते हो तो रिएक्शन उस डायरेक्शन में मूव करती है जहां पर उस चेंज को काउंटर बैलेंस किया जा सके। तो आप कर क्या रहे हो, आप H plus ion को बढ़ा रहे हो, H plus ion बढ़ेंगे तो रिएक्शन उस डायरेक्शन में जाएगी जहां H plus ion घट जाए। तो घटेंगे कहाँ, इधर साइड। बोलो भाई, यानी जो H plus ion बढ़ेंगे वो इसके साथ रिएक्शन करके क्या करेंगे, इसको बनाना शुरू कर देंगे, यानी H plus ion घटना शुरू हो गए तो भैया Phenol की कंसंट्रेशन बढ़नी शुरू हो गई, और जब Phenol की कंसंट्रेशन बढ़नी शुरू हो गई तो फिर रिएक्शन तो बैक हो गई, तो फिर ये सॉल्युबल कहाँ हुआ, तो फिर ये डाइल्यूट एच सी एल में सॉल्युबल होगा क्या, नहीं होगा। जैसे ही डाइल्यूट एच सी एल में मिलाना शुरू करोगे Phenol वापस बन के आ जाएगा बाहर, बात समझ में आई ना, तो Phenol फिर सॉल्युबल नहीं हुआ, यानी Phenol Phenol का Phenol ही रहा। तो ठीक है भाई, इसके बाद कह रहा both N A O H and H C L, तो ये तो हो ही नहीं सकता, बचा क्या डी, ये कहीं नहीं हो सकता क्योंकि एच सी एल फिर से दे दिया इन्होंने, एच सी एल में अभी हमने देख तो लिया कि सॉल्युबल नहीं है, बचा कौन सा डी, तो भाई डी वाला देख लेते हैं। डी वाले ऑप्शन में आप देखो तो यहाँ पर क्या किया, यहाँ पर इन्होंने NaOH लगा दिया और NaOH लगा दिया, तो चलो भाई एक मिनट, ऐसे नहीं ऐसे नहीं, अब इन्होंने क्या किया, फिनॉक्साइड आयन बना दिया और फिनॉक्साइड आयन बनाया और H plus ion आया। अब इस पूरे बीकर में आपने क्या करा, NaOH मिला दिया, आपने NaOH मिला दिया तो OH आयन की कंसंट्रेशन आपने बढ़ा दी। अब OH आयन आएंगे और H plus ion के साथ रिएक्शन करेंगे, रिएक्शन करके वाटर को बनाना शुरू कर देंगे। इसका मतलब कि इस इक्विलिब्रियम में H plus ion की कंसंट्रेशन घट रही है। जब H plus ion की कंसंट्रेशन घटेगी तो फिर ये H plus ion गायब होने शुरू हो गए, तो रिएक्शन ली चैटलियर के हिसाब से चलना शुरू हो जाएगी। रिएक्शन H plus ion गायब तो रिएक्शन उधर साइड जाएगी जहां H plus ion ज़्यादा बने, ज़्यादा बनेंगे तो कैसा होगा, रिएक्शन फॉरवर्ड मूव करना शुरू कर देगी और ज़्यादा से ज़्यादा फिनॉक्साइड आयन बनेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा Phenol जो होगा वो सॉल्युबल हो जाएगा। इसलिए आंसर जो होगा यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा।